Hello dear friends, welcome back to channel JS commerce classes. ये वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HSC में आपको जो 16 मार्क्स का 16 मार्क्स का जो राइटिंग स्किल सेक्शन है उसमें से आपका 4 मार्क्स का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, that is a group discussion. अब Group Discussion को कैसे सॉल्व करना है, कैसे आपको आंसर लिखना है, कैसे टाइप के आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं, ये वीडियो में हम क्या करने वाले डिस्कस करने वाले। तो सबसे पहले Group Discussion अगर आप लिख रहे हो राइटिंग स्किल सेक्शन में तो आपको पता होना चाहिए कि इसके आंसर के किस तरह से आपको इसका आंसर प्रेजेंट करना है अपने एग्जाम में। सबसे पहले एक Group Discussion is a formal discussion. मतलब ना ये फॉर्मल मतलब क्या होता है, देखो जहाँ पर एक दूसरे को आप ना पहचानते नहीं, मतलब आपका एक घर जैसा रिलेशन नहीं होगा, कुछ स्कूल के टीचर्स हो सकते हैं, मतलब ऐसा सब बाहर के लोग हो गए, that is called as a formal. ठीक है, मतलब एकदम प्रोफेशनली हमको क्या करना है, डिस्कशन करना है। The participate analyse the topic and give their views and the opinion. जो भी पार्टिसिपेट करने वाला है Group Discussion जिसके भी बारे में होगा, टॉपिक होगा और उसके बारे में बताना है और लास्ट में क्या होगा उसका ओपिनियन देना है। In the written form the discussion you have to write dialogue for at least 3 to 4 people, मतलब 3 से 4 लोगों के बीच में डिस्कशन होना चाहिए, जैसा हम लोगों को क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दी रहेगी। You must use the proper format of a dialogue, जैसा name of the speaker to be mention, मतलब क्वेश्चन में किसके बारे में दिया हुआ है वो सारी चीज़ें फॉलोड बाय कॉलन, ये कॉलन भी हमको क्या करना है, स्टेप करना है। The sequence should be also maintain, मतलब ऐसा नहीं कोई भी कभी भी बात कर रहा है तो उसके हिसाब से प्रॉपरली होना चाहिए। Correct vocabulary, phrase, expression, the tenses, मतलब ग्रामेटिकल प्रॉपर होना चाहिए, वर्डिंग्स प्रॉपर होना चाहिए, तब जाके आपको टोटल 4 मार्क्स मिलेंगे। कैसे, कंटेंट क्या बोला है उसके ऊपर होना चाहिए, सीक्वेंस किस वे में लिख रहे हो और लैंग्वेज मतलब आपका ग्रामेटिकल। ठीक है, चलो अब हम देखते हैं इसके क्वेश्चन किस तरह से आते हैं। सबसे पहले imagine yourself as a participant, मतलब आप एक पार्टिसिपेट हो in a group discussion arrange by NGO. एक अरेंज है, एक अरेंज हुआ है एनजीओ ने किए, working to promote the swadeshi, मतलब वो बोल रहे हैं कि स्वदेशी को अपनाओ, स्वदेशी मतलब जो इंडिया की चीज़ है। The topic is traditional, topic क्या है, traditional food provides more nutrition to the general. देखो जो अपने घर के खाने होते हैं या जो पुराने मम्मी डैडी जो हमारे बनाते थे, जो दादा दादी बनाते थे, वो खाने बहुत अच्छे क्या न्यूट्रिशन होते हैं as compare to junk food. Pizza हो गया, ये जो बाहर के हम लोग फूड्स खाते हैं उससे, ये तुम्हारा टॉपिक होगा। There are 2 और मोर पार्टी, आप तो हो साथ में 2 पार्टिसिपेंट और है और एक इवेल्यूटर होगा। इवेल्यूटर मतलब आपको जो जज करेगा। अब आपको क्या करना है, अपने व्यू शेयर करना है, प्रिपेयर द डायलॉग। अब सबसे पहले इवेल्यूटर आएगा, वो क्या बोलेगा, जो जज होगा समझो, जो आपको ऑब्जर्व करेगा। सबसे पहले आंसर की शुरुआत कैसे होगी, इवेल्यूटर से होगी। किससे होगी, इवेल्यूटर से। हमेशा आपको आंसर कहाँ से लिखना है, अगर आप Group Discussion लिखोगे तो इवेल्यूटर से ही लिखना है आपको। Done done.
क्या दिया गया, you will have, you will, you have all been given a few minutes, आप सभी को थोड़ा सा समय दिया गया, थिंक करो ऑन द टॉपिक। कौन सा टॉपिक है, ट्रेडिशनल। ये आपको क्वेश्चन में से देख के लिख लेना है। For today group discussion you may now being discussion, अब तुम क्या कर सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले जो भी इवेल्यूटर था जो आपको ऑब्जर्व करता उसने आपको बता दिया कि आप लोगों के पास में ये टॉपिक है, अब आप लोग क्या करोगे, स्टार्ट करोगे। अब आंसर दो, आंसर तो वहीं से शुरू हो गया था। अब देखो कैसा लिखा हुआ है इसने, आरव इन माय ओपिनियन, दो तीन लोग बोला था, एक आरव हो गया थर्ड पर्सन, माई सेल्फ मतलब मैं खुद हो गया, और रचना, तीन लोग हैं। ऐसा क्वेश्चन में बोला गया था, एक आप होना चाहिए और दो लोग अलग से। तो आरव सबसे पहले स्टार्ट कर रहा है, क्या लिख रहा है जरा देखिए। In my opinion in this this is a very true, ये बहुत सही बात है। Junk food contains high amount of salt, नमक ज़्यादा होता है, शुगर ज़्यादा होती है, फैट होते हैं, एम्प्टी कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती है। It lead to obesity and we find a more obese. देखो उससे मोटापा पड़ता है और हम लोग देख रहे हैं कि आजकल के जो टीनेजर्स है सब मोटे, मतलब हेल्दी कोई नहीं है। अब आपने क्या बोला, myself I agree with the Aarav, वो बोल रहा है कि हाँ मैं एग्री हूँ। चिल्ड्रन एंड टीनेजर, जो छोटे बच्चे और जो जवान teenagers, must change their food habits and resort to more healthy diet. मतलब ज़्यादा से ज़्यादा किसको बढ़ावा देना चाहिए, हेल्दी डाइट को। Our tradition offers a wide variety of nutrition, मतलब ऐसा नहीं कि खाली हमारे एक ही में बहुत सारी वेराइटीज ऑफ गुड्स होते थे, which have been tried and tested by the many generation of the people, मतलब काफ़ी लोगों ने इसको पसंद भी किया है और टेस्ट भी किया है। रचना थर्ड पर्सन जो भी थी, क्या बोल रही हूँ, our traditional homemade food is the balance mixture and the suited our, दो मौसम के हिसाब से सब खाने बनते, देखे होंगे आप लोगों को सभी पता होगा। एंड बॉडी स्ट्रक्चर, जैसे जिसकी body, we should not blindly ignore this food goods thing and run after the, मतलब हमको आग बंद करके डायरेक्टली इसको भूल नहीं जाना किसको, ट्रेडिशनल को, और हम लोग किसकी तरफ भाग रहे हैं डायरेक्टली जंक फूड की तरफ, जो एडवर्टाइज के थ्रू हो रहा है। देखिए देखिए आप लोग ने पिज़्ज़ा का एडवर्टाइज आ रहा है, ये सारी चीज़ों का एडवर्टाइज आता है और हम लोग उसी के पीछे भाग रहे हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। माई सेल्फ, फिर से मैं बोल रहा हूँ, yes today we have to come to know the value and the goodness of the traditional stuff like millets, locally grown vegetables, जो भी अपने यहाँ पे ग्रो हो रहा है, लोकल ऑयल्स, ट्रेडिशनल रेसिपी, ये सब हम लोगों को पता होना चाहिए। We should not think about the traditional food, we should not think that traditional food is old fashion, मतलब हमको ऐसा नहीं सोचना चाहिए जो पुराने जो ट्रेडिशनल खा, खाना थे वो ओल्ड फैशन है, फैशन के हिसाब से नहीं होता है। And junk food is a modern, ऐसा बहुत लोगों को लगता है कि जंक फूड मॉडर्न है और वो ट्रेडिशनल, ऐसा कुछ भी नहीं है। आरव फिर से कुछ बोलना चाह रहा है, क्या बोल रहा है आरव?
Yes, I agree, we must know that get swayed by western ideas and habit, food habit which are known as the harmful. मतलब ये सब जो वेस्टर्न ये जो सारी चीज़ें आ रही ना, ये हमारे लिए बहुत काफ़ी क्या है, हार्मफुल है, जो अगर हम लोग जंक फूड खा रहे हैं। इवेलेटर क्या बोलता है, प्लीज़ कंक्लूड, मतलब इसका एक कुछ सा सोल्यूशन दे दो, ठीक है, जो लास्ट में मैंने बताया था। तो रचना देरी, वी कैन कंक्लूड, मतलब लास्ट में बोल सकती है by saying that the children must change their, हम लोग बोल सकते हैं कि जो बच्चे आ रहे हैं उनको अपनी फूड हैबिट क्या करना चाहिए, बदलना चाहिए। It is high time they switch to traditional, ये एक टाइम, सही टाइम है लोगों को ट्रेडिशनल फूड की हैबिट होना चाहिए। It is we need healthy citizen to take our country. देखो आजकल की जो कंट्री के जो यूथ है, जो बच्चे से बड़े होने वाले, बड़े से ही उन लोग क्या करने वाले, गवर्नमेंट को अर्निंग करके देने वाले। सर कैसे? डायरेक्टली देखो, अगर आप अर्निंग कर रहे कहीं ना कहीं से गवर्नमेंट भी क्या कर रही, अर्निंग कर रही। तो ये वैसी चीज़ है, हमको हमारा ध्यान रखना चाहिए, तो हम अपने देश का क्या कर सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं। बस इतना ही छोटा आपको क्या लिखना है, Grop Discussion. ये आपके किसके ऑप्शन में आने वाला है, ये आने वाला आपका Drafting Virtual Message या तो फिर स्टेटमेंट। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है कि Drafting Virtual Message लिखना है, Statement of Purpose लिखना है, या तो फिर आपको क्या लिखना है, Group Discussion. तो ऐसे और भी वीडियोस के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर इसका पूरा पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, या तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल पर भी ऐड हो सकते हो। तो डेफिनेटली ये 4 मार्क्स का क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी तरह से आपको सिंपल वे में लिखना है। Thank you so much, bye bye.